फ्रेंड्स, आपका स्वागत है Apna Study Lecture YouTube channel में। तो दोस्तों, आज इस वीडियो में बात करेंगे कि ज़मीन या प्रॉपर्टी का विवाद कैसे सुलझाएं। यानी अगर कोई प्रॉपर्टी की या कोई अचल संपत्ति या चल संपत्ति का विवाद है तो उसे एकदम से या कहें कि अस्थायी रूप से कैसे इसका निपटारा करें, इस वीडियो में आपको पूरे डिटेल के साथ समझाएंगे। साथ ही साथ क्या करना चाहिए कि आपके बच्चे कभी भी विवाद में ना फंसें। साथ ही साथ यहाँ ये भी बात करेंगे कि आप सारी संपत्ति का मालिक किसे बनाना चाहते हैं। तो बहुत सारी चीज़ें इस वीडियो में कवर करने वाले हैं। तो सबसे पहले अगर हम बात करें विवाद उत्पन्न होने की जड़ क्या होती है, सबसे पहले अगर महत्वपूर्ण बात की जाए तो चल या अचल संपत्ति का बंटवारा ही आपकी अगर बंटवारा सही तरीके से ना हो तो यही आपका विवाद का कारण बन जाता है। जैसा कि आपने अपने आस पड़ोस में, पट्टीदार में या भाई बहन या आप कहें चाचा ताऊ में, तो बहुत सारे विवाद आपने देखा भी होगा, आपके साथ घटा ये घटना घटी भी होगी। तो आशा करते हैं अगर ये चीज़ें आपके साथ भी हुई हैं तो आगे ना हो, इसके लिए आपको क्या करना चाहिए इस वीडियो में आपको पूरे डिटेल के साथ बताएंगे। क्योंकि अगर देखा जाए तो कानूनी तौर पर ये बहुत सारे ऐसे रास्ते हैं जिसके थ्रू आप इन सभी विवाद को हटा सकते हैं या उनसे आप निकल सकते हैं। तो सबसे पहले आगे जो अचल संपत्ति या चल संपत्ति है, इसका अगर सही तरीके से बंटवारा कर दिया जाए या सही तरीके से एक कोई प्लानिंग कर दी जाए जिसके थ्रू यानी जिसके माध्यम से आने वाले समय में कोई आपके बच्चों के साथ, आपके परिवार में किसी भी व्यक्ति के साथ ऐसी घटना ना घटे। तो सबसे पहले अगर बात करें विवाद का, तो विवाद का आपने रीजन समझ लिया होगा कि आपकी संपत्ति या आपके प्रॉपर्टी का सही तरीके से बंटवारा ना होना, यही आपका एक विवाद का कारण बन जाता है। तो इस विवाद को ना पनपे इसके लिए आपको क्या करना चाहिए, तो सबसे पहले हम आपको कुछ कानूनी दस्तावेज के बारे में बात करें तो ये वसीयत के बारे में आपको बताएंगे। वसीयत क्या कहती है और वसीयत किन लोगों को करनी चाहिए और वसीयत के क्या-क्या फ़ायदे होते हैं। तो यहाँ पे सबसे पहले हम बात करेंगे वसीयत के बारे में। तो वसीयत क्या है, एक बिल है जिसे अंग्रेजी में बिल भी कहा जाता है और यह एक कानूनी दस्तावेज है जिसके द्वारा किसी भी संपत्ति के मालिक के मृत्यु के पश्चात उसके उत्तराधिकारियों के बीच संपत्ति का निर्धारण किया जाता है। जैसे कि आपके दादा परदादा की ज़मीन है, ठीक है, उनकी ज़मीन को आगे आपके पिताजी के नाम से ट्रांसफ़र होती है और उसके बाद अगर कोई ज़मीन उन्होंने खुद से खरीदी है, जैसे कि आपने खुद से खरीदी है, जैसे मेरे व्यूअर जो देख रहे हैं उनके पास जो भी प्रॉपर्टी है वो अपने बच्चों को देना चाहते हैं, तो ये आप एक वसीयत के थ्रू दे सकते हैं, क्योंकि आप इसमें जो भी जिसको भी जितना भी हिस्सा देंगे कानूनी तौर पर उनको उतना ही मिलेगा। तो ये वसीयत सभी व्यक्तियों को, यानी सभी जो कि ऐसे व्यक्ति हैं जिनके पास संपत्ति है, उनके नाम पर संपत्ति है, तो वो उन लोगों को वसीयत करनी चाहिए। तो वसीयत आप अपने उत्तराधिकारी को उसके बीच संपत्ति का निर्धारण करने के लिए आपको आज्ञा देती है। अब बात करें वसीयत किसी व्यक्ति द्वारा अपने जीवन में ही लिखी जाती है और यह किसी भी समय वह उसमें बदलाव भी कर सकता है। तो यानी वसीयत में आपको कितना अनुपात में, कितना रेशियो में, कितना अपनी प्रॉपर्टी का किसका हिस्सा किनको देना चाहते हैं। जैसे मान लीजिए कि एक व्यक्ति के पास दो पुत्र या दो पुत्रियाँ हैं, अगर वो अपने पुत्र को हिस्सा देना चाहता है, ठीक है, अपने पुत्र को हिस्सा देना चाहता है, अपनी पुत्री को हिस्सा नहीं देना चाहता है, या अपनी पुत्री को देना चाहता है, अपने पुत्र को नहीं देना चाहता है, तो वो वसीयत में ये निर्धारित कर सकता है कि अपनी प्रॉपर्टी का एक तिहाई या आधा या दुगुना या पूरा संपत्ति मैं इस व्यक्ति को देता हूँ। उसमें आपका पूरा निर्धारण करना होगा और निर्धारित करने के लिए आपको सबसे पहले आपको वकील से मिलना होगा। यानी आप अपने वकील से मिल सकते हैं, क्योंकि ये स्टाम्प पेपर पे यानी स्टाम्प ड्यूटी पेपर जो होता है वो चाहे सौ रुपये का हो, चाहे दो सौ रुपये का हो, पाँच सौ रुपये का हो, तो जो भी स्टाम्प पेपर होते हैं वो सरकारी कानूनी दस्तावेज में इस्तेमाल किए जाते हैं, तो उन पे आपको पूरा बाकायदा पूरा डिटेल के साथ लिखना होगा। तो आ, कानूनी अगर तौर पर देखा जाए तो वसीयत जो होती है वो आपके कानूनी रूप से पंजीकृत होती है और इसे जो कि उत्तराधिकारी अधिनियम उन्नीस सौ बावन के तहत धारा दो में दी गई है वसीयत के बारे में। तो यानी आप स्टाम्प ड्यूटी पेपर यानी स्टाम्प पेपर में बाकायदा आप अपनी अचल संपत्ति, चल संपत्ति या आप कोई बीमा पॉलिसी है जो भी आपके नाम होनी चाहिए, यानी ऐसी संपत्ति जिसका आप पर अधिकार हो, ये नहीं कि आपका अधिकार नहीं है उस संपत्ति का वसीयतनामा आप नहीं कर सकते। यानी आपकी खुद की प्रॉपर्टी होनी चाहिए, चाहे वो आपको दान में मिली हो, चाहे आपको आपने खुद खरीदी हो, किसी भी तरह से आपके नाम होनी चाहिए, तो उसी आप वसीयतनामा कर सकते हैं। ठीक है, तो वसीयतनामा आप कैसे कर सकते हैं? सबसे पहले आपको महत्वपूर्ण ये होता है कि आप स्टाम्प ड्यूटी पेपर पे आप बाकायदा उसको आ, लिख सकते हैं। उसमें आपके फ़ोटो, आपके सिग्नेचर, आपके अंगूठे का थंब यानी इम्प्रेशन होगा, आपके दो गवाह, वो भी गवाह जो कि उस वसीयत से संबंधित यानी वो आपकी अचल संपत्ति या चल संपत्ति में उनको कोई अधिकार ना हो या उनको आपने किसी भी प्रकार से कोई हिस्सा ना दिया हो, तो उन दोनों का भी आपका फोटो, आपका उनका सिग्नेचर और उनका इम्प्रेशन, थंब इम्प्रेशन लगेगा। ठीक है, तो ये आप काम कर सकते हैं। अगर इसके बाद के जब वसीयत के बारे में, तो किसी भी व्यक्ति द्वारा अपनी संपत्ति के संबंध में यह इच्छा रखना है कि वह उसकी मृत्यु के पश्चात कार्यान्वित तो यानी कार्य की जाए तथा इसे अच्छी तरह से समझा सके।
जब कोई भी व्यक्ति अपनी इच्छा से अपनी चल अथवा अचल संपत्ति का अधिकार अपनी इच्छा अनुसार किसी व्यक्ति को सौंपता है तो वह वसीयत करना कहलाता है। यानी मैंने आपको बताया कि अपनी इच्छा के अनुसार अगर उसके दो लड़के हैं तो ये दोनों को देना चाहता है या एक को देना चाहता है या उन दोनों को नहीं देना चाहता अपनी चल अचल संपत्ति का हिस्सा किसी और को दिया जा, देना चाहता है तो वह उन सब का एक पूरा डिटेल उस वसीयतनामे में आपको लिखना होगा। ठीक है? तो सबसे पहले महत्वपूर्ण बात यह हो जाती है कि अगर कोई भी विवाद होता है तो बंटवारा से लेकर ही होता है, लेकिन अगर वसीयत में अगर ये बातें लिख दी गई हैं, अगर उस मृत्यु के पश्चात यानी उस व्यक्ति के मृत्यु के पश्चात वो उसी अनुसार कानूनी दस्तावेज से बांटा जाता है। जैसा कि आप जानते हैं कि अगर कोई वसीयत आपने नहीं लिखी है तो कानून जो होता है वो आपका पूरी प्रॉपर्टी का आधा आधा हिस्सा आपके जितने भी पुत्र हैं उनमें आप बराबर बराबर बांट देता है। लेकिन किसी विवादवश, किसी कारणवश अगर ज़मीन उनके नाम नहीं हो पाती है तो वहाँ पे आपका विवाद उत्पन्न हो जाता है। जैसे आपके परिवार में हैं जो कि ताता चाचा ताऊ हैं, वो आपका हिस्सा नहीं देना चाहते हैं तो यहाँ पे विवाद हो जाता है। इसलिए वसीयत बहुत ज़रूरी हो जाती है क्योंकि आप अपने बच्चों को, अपने उनके भविष्य को संवारना चाहते हैं तो वसीयत ज़रूर करें। ठीक है, इसमें आपको बहुत मामूली खर्चा होता है जो कि आपको कुछ करना नहीं होता है, आपको तहसील में जाना होता है। एक अगर बात करें एडवोकेट से यानी वकील से मिलते हैं, वहाँ से सारी दस्तावेज वो तैयार करा के आपको रजिस्टर्ड ऑफिस में रखवा देता है, जिससे भी आपकी किसी कारणवश अगर आप नहीं रहते हैं इस दुनिया में तो आपकी पूरी प्रॉपर्टी या अचल संपत्ति या चल संपत्ति का जितना भी हिस्सा आपने उस वसीयतनामा में लिखा होगा उसी अनुसार सरकार उसको उनके नाम कर दी जाएगी। तो ये बात आपको समझ में आ गई होगी। अब बात करते हैं वसीयत कराने के लाभ क्या हैं। तो वसीयत कराने की बात की जाए तो यह एक व्यक्ति को यह तय करने की सुविधा देती है कि कोई भी व्यक्ति अपनी मृत्यु के पश्चात अपनी संपत्ति का किस प्रकार वितरित करना चाहता है एवं उसके किस किसके किसके बीच वितरित करना चाहता है। वसीयत के सामान्य लाभ हैं। यानी फ्रेंड्स अगर बात की जाए तो वसीयत का क्या मेन लाभ है कि उस वसीयत में आप जो भी प्रॉपर्टी है, जो भी चल अचल संपत्ति है, वो किनके नाम देना चाहते हैं, यानी किसको कितना देना चाहते हैं, किस अनुपात में देना चाहते हैं, ये आपको वहाँ पे तय करने का जो कि सहूलियत मिल जाती है। अब बात करें वसीयतकर्ता को अपनी संपत्ति के विवाद से बचाना। सबसे पहल महत्वपूर्ण बात ये हो जाती है, वसीयतकर्ता जो है वो अपनी पूरी संपत्ति को विवाद से बचा लेता है, यानी विवादों से बच जाती है, क्योंकि जितना भी आपने निश्चित किया है वो उसी अनुसार पूरी संपत्ति का बंटवारा कर दिया जाएगा। दूसरा, वसीयतकर्ता को अपनी इच्छा अनुसार संपत्ति का सही विभाजन कर सकता है, यानी उसके न रहने पर जो भी उसने लिख कर वसीयत में दिया है उसी अनुसार उसका विभाजन किया जाएगा।
वसीयतकर्ता का अपने व्यवसाय में निरंतरता के लिए प्रावधान, यानी नाबालिग बच्चों के लिए ट्रस्ट में अभिभावक की नियुक्ति। अगर कोई भी व्यक्ति है जो कि उसके बच्चे या उसके कोई ऐसे गार्जियन के तौर पर किसी को निश्चित करना चाहता है तो वहाँ वो उसका भी उल्लेख कर सकता है। जो अभिभावक उत्तर उत्तराधिकारी नहीं है उन्हें छोड़ने की सहूलियत है। साथ ही साथ अगर बात करा जाए तो इसमें वसीयतकर्ता द्वारा सबसे पहले अपना नाम, उम्र, निवास स्थान के संबंध में लिखा जाता है। यानी वसीयत तैयार करते हैं तो उसमें क्या-क्या महत्वपूर्ण चीज़ें हो जाती हैं। तो सबसे पहले अपना नाम, यानी जो वसीयत करता है उसका नाम हो जाएगा, उसका उम्र हो जाएगी और उसके निवास स्थान के बारे में। साथ ही साथ अगर बात की जाए तो इसके पश्चात उसके द्वारा अपनी समस्त संपत्तियों का ब्यौरा दिया जाता है, जिसमें वह संपत्तियों संपत्तियाँ भी शामिल है जो उसने किसी अन्य व्यक्ति के साथ मिलकर खरीदी हैं, वह अपने हिस्से का भी जानकारी दे सकता है। ठीक है, और इसके पश्चात वसीयतकर्ता अपनी संपत्ति में कितने लोगों को किस रेशियो, किस अनुपात में संपत्ति देगा, इसका विवरण उसमें लिखा जाता है। यानी किन व्यक्तियों के, अगर अपने पुत्रों के नाम देना चाहता है, पुत्रियों के नाम देना चाहता है या पुत्री को नहीं देना चाहता है, क्योंकि आपने देखा होगा कि अगर हिंदू या अपने भारत की बात करें तो यहाँ पे दहेज प्रथा की बहुत ही आ, सिस्टम जो कि ख़राब है। बहुत सारे चीज़ें होती हैं जो कि आप अपने पुत्रियों को दे देते हैं, उसके बावजूद भी पुत्रियाँ अगर किसी भी हिस्से की आ, मांग करती हैं तो आपको यहाँ पे देना पड़ता है, जो कि ये गवर्नमेंट का भी रूल्स है 2005 में, आ, जो कि बेटियों का भी आपने देखा होगा कि आ, उनको अपने पिता की संपत्ति में हिस्से मिल सकते हैं, वो ले सकती हैं, तो वहाँ पे दावा कर सकती हैं। तो इसलिए आप जो भी अपनी पुत्रियों को देना चाहते हैं, पुत्रों को देना चाहते हैं, तो वो अपने वसीयत में आप उसका पूरा निर्धारण करेंगे। इसके पश्चात वसीयतकर्ता को अपनी संपत्ति कितने रेशियो में देना है ये आपको निर्धारित करना है। यदि वसीयतकर्ता अपनी संपत्ति में किसी को कुछ नहीं देना दे रहा है तो इसका ब्यौरा भी लिख सकता है। यानी संपत्ति में अगर किसी को कुछ भी नहीं देना चाहता है तो उसका ब्यौरा भी उसमें दे सकता है। यदि वसीयतकर्ता अपने परिवार को छोड़कर किसी अन्य व्यक्ति को अपनी प्रॉपर्टी सौंपना चाहता है तो उसका उल्लेख भी करना होता है। यानी अपनी प्रॉपर्टी को अपने बच्चों या अपने किसी परिवार के व्यक्ति को नहीं देना चाहता है, किसी और को देना चाहता है तो वहाँ पे दे सकता है। वसीयतकर्ता को यदि किसी संपत्ति को लेकर कोई शर्त या नियम है तो उससे उसका ब्यौरा भी स्पष्ट रूप से देना होता है। यदि कोई शर्त नहीं मानेगा तो उसे हिस्सा मिलेगा अथवा नहीं मिलेगा, कितना हिस्सा मिलेगा इसका भी ब्यौरा दिया जा सकता है। साथ ही साथ इसके पश्चात वसीयतकर्ता को अपने एवं प्रमाण के लिए दिए दो गवाहों के साथ तिथि समेत हस्ताक्षर एवं अंगूठे का निशान लगाना होता है। यदि गवाह हस्ताक्षर करने में सक्षम नहीं है तो अंगूठे के निशान से भी काम चल सकता है। यानी कोई व्यक्ति ऐसा है जो कि अंगूठा नहीं लगा सकता है, ठीक है, यानी हस्ताक्षर नहीं कर सकता है तो अंगूठे के निशान से भी काम चल जाएगा।
तो इस प्रकार से आप वसीयत तैयार कर सकते हैं, इसमें आपको विवाद से बच सकते हैं। तो फ्रेंड्स, ये वीडियो आपको कैसा लगा कमेंट बॉक्स में आप ज़रूर बताइएगा। वीडियो यहीं समाप्त करते हैं। नमस्कार।